और उत्तर प्रदेश के कानपुर में नौ दिनों में 130 लोगों की हाल टैक से हुई मौत भीशर ठंड की वज़ा से बढ़ रहे हैं ऐसे मामले LPS हरदय रोग केंदर निदेशक दौकर विनाय कृष्ण ने जारी किया बया और लकेमपुर खीरी जिले में बड़ी संख्या में आज शारदा नदी में जल सत्याग्रा अंदूलन कर रहे हैं किसान बकाया बुगतान के साथ गन्ना मूल बढ़ाने की है मांग बजाचीनी मिल पलिया नहीं कर रही है बकाया बुगतान आगरा में फरजी आईपीए सदिकारी बनकर शादी करने वाले व्यक्तिकों किया गया गिरफ्तार आरोपी युवक्त संजय को पुलिस ने लिया हिरासत एत्मा दौला थाने में तर्ज हुआ था मुकदमा परजनपा सीधापुर में जिला स्पताल में हार्ट के पेशेंटों की बड़ी संख्या पिशले हफ्ते में अब तक 17 लोगों की हो चुकी है आज से गोरकपुर महुतसफ का हो रहा है आगाज 11 से 13 जनवरी तक चलेगा यहां गोरकपुर महुतसफ तेरा जनवरी को सीअम योगी भी कर सकते हैं शरका लकनओ के लोहिया स्पताल का मामला रेटाइड नर्सों की भरती पर हो रहा है बवाल नर्सिंग रेटू के 40 पदों पर निकला था भरती विज्यापन इसके बाद इंटरव्यू में रेटाइड नर्सों को प्रार्थमिक्ता देने पर भड़क उठे बेरोजगार अभ्यार लकनओ के लोहिया संस्थान में लिफ्ट में फसे लोग कड़ी मशक्कत के बाद पांच मिनट के बाद लिफ्ट का खुला बलॉग। लिफ्टों की मरम्मत नहीं बड़ी बात आ रही है सामड़। मुख्य मंत्री योगी आदे तिनात ने किसानों को दी बड़ी राहत बिजली बिल बकाया होने पर नहीं काटा जाएगा कनेक्शन पावर कॉर्पोरिशन की ओर से जारी किये गए आदेश।